आप सभी को शुभ प्रभात। आज के वीडियो में हम उपवाक्य उपवाक्य शीर्षक के शेष हिस्से को लेकर प्रस्तुत हुए हैं। पिछले हिस्से में, वीडियो हिस्से में हमने पढ़ा था कि उपवाक्य किसे कहते हैं, उपवाक्य कितने प्रकार के होते हैं और आश्रित उपवाक्य के कितने भेद होते हैं, जिसमें हमने संज्ञा आश्रित उपवाक्य के बारे में जानकारी प्राप्त की थी और वीडियो के माध्यम से उसे पढ़ा था। इस वीडियो में हम लोग उपवाक्य के दूसरे भेद विशेषण उपवाक्य के बारे में जानेंगे। परिभाषा के अनुसार जो उपवाक्य प्रधान वाक्य के किसी संज्ञा, सर्वनाम शब्द की विशेषता बताता है उसे विशेषण उपवाक्य कहते हैं। ध्यान देने वाली इसमें महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि हिंदी में जो, जिस, जिसे, जिसको आदि से प्रारंभ होने वाले उपवाक्य विशेषण उपवाक्य कहलाते हैं। ये कभी पहले तो कभी बाद में आते हैं। मतलब जो भी उपवाक्य जो, जिस, जिसे, जिसको से प्रारंभ होंगे, शुरू होंगे, वो सभी विशेषण उपवाक्य के उदाहरण होंगे। और यह या तो वाक्य के कभी शुरू में ही रहेगा तो शुरू में उपवाक्य हो जाएगा, अगर अंत में होगा तो अंत में उपवाक्य होगा। जिधर भी जो से जो उपवाक्य शुरू होगा वह विशेषण उपवाक्य होगा और वो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता को बताएगा, किसी वाक्य के संज्ञा सर्वनाम की विशेषता को बताएगा। जैसे जो पैसे मुझे मिले थे वे खर्च हो गए। तो देखिए अभी इस नोट के अनुसार ही जिस जो, जिस, जिसे, जिसको आदि से प्रारंभ होने वाला, जो से कौन प्रारंभ हुआ है, जो पैसे मुझे मिले थे, तो ये हो गया विशेषण उपवाक्य। ये हो गया प्रधान वाक्य, वे खर्च हो गए, और ये हो गया विशेषण उपवाक्य। अब इसमें देखिए परिभाषा से हम ये भी जाएं कि संज्ञा और वे सर्वनाम है, वे पैसे खर्च हो गए कौन से, जो मुझे मिले थे, यानी कि इसकी विशेषता ये बता रहा है, तो ये हो गया विशेषण उपवाक्य। दोनों तरह से मैं आपको समझा रहा हूँ। एक इस ट्रिक से भी आप समझ जाएं, जिसके जो जो से शुरू हो रहा है, जब से, जिसे से, जिसको से, वह हो गया तो सीधे तौर पे हम उत्तर पकड़ लेंगे। अगर वह नहीं भी है तो हम देखेंगे कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता, मतलब किस वाक्य में संज्ञा और सर्वनाम है और उसकी विशेषता जो बता रहा है, प्रधान वाक्य के संज्ञा सर्वनाम की विशेषता, वह विशेषण उपवाक्य है। तो प्रधान वाक्य वे खर्च हो गए की विशेषता ये है कि जो मुझे मिले थे वो पैसे, ये विशेषण उपवाक्य हो गया। इसी वाक्य को पलट दें, वे पैसे खर्च हो गए जो मुझे मिले थे, तो फिर वही नियम, जिस उपवाक्य के पहले जो लगा है वह विशेषण उपवाक्य हो गया, जो मुझे मिले थे विशेषण उपवाक्य, वे पैसे खर्च हो गए यह प्रधान वाक्य है और इसकी विशेषता वो है कि जो मुझे मिले थे। तो अब आप समझ गए।
कि किसी प्रधान वाक्य के संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाला उपवाक्य विशेषण उपवाक्य होता है और इसकी शुरुआत जो, जिस, जिसे, जिसको आदि से होती है। इसे पहचानना बहुत आसान है। अब हम लोग अगले भेद पर चलते हैं, क्रिया विशेषण उपवाक्य। जो परिभाषा के अनुसार जो उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की क्रिया की विशेषता को बताता हो उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। इसके ऊपर विशेषण में हमने क्या पढ़ा था कि जो उपवाक्य प्रधान वाक्य की किसी संज्ञा सर्वनाम शब्द की विशेषता बताते हैं वह विशेषण है, और इसमें जो उपवाक्य प्रधान वाक्य के किसी क्रिया की विशेषता बताते हैं वह क्रिया विशेषण उपवाक्य है। तो आइए उदाहरण के द्वारा हम इसे समझते हैं। जैसे मान लीजिए उदाहरण है, जब पानी बरस रहा था तब मैं घर के भीतर था। तो उदाहरण है, जब पानी बरस रहा था तब मैं घर के भीतर था, यानी कि प्रधान वाक्य मैं घर के भीतर था और विशेषता क्या है, जब पानी बरस रहा था, ये क्रिया की विशेषता है ना, पानी बरसने की क्रिया की विशेषता है, उस वक्त वो घर के भीतर था। तो यहाँ पर जब पानी बरस रहा था क्रिया विशेषण उपवाक्य हो जाएगा। अब दूसरा उदाहरण है, जहाँ तुम पढ़ते थे वहीं मैं पढ़ता था। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि प्रधान वाक्य यहाँ हो गया मैं पढ़ता था। यहाँ पढ़ने की जो क्रिया है, पढ़ मैं पढ़ता था, मैं पढ़ने की जो क्रिया है उसकी विशेषता ये है, वहीं मैं पढ़ता था। मैं पढ़ने क्रिया की जो विशेषता है वो ये है कि जहाँ तुम पढ़ते थे वहीं मैं पढ़ता था। विशेषता हो गया जहाँ तुम पढ़ते थे, तो यह विशेषण उपवाक्य, क्रिया विशेषण उपवाक्य हो गया। इस क्रिया की विशेषता, प्रधान वाक्य के क्रिया की विशेषता जो बताता है वह क्रिया विशेषण उपवाक्य हो जाता है। तो प्रधान वाक्य के क्रिया पढ़ना की विशेषता ये है कि जहाँ तुम पढ़ते थे, तो ये क्रिया विशेषण उपवाक्य हो गया। तीसरा उदाहरण है, मैंने वैसा ही किया जैसा बताया था। मैंने वैसा ही किया, इसमें मुख्य वाक्य हो गया, क्योंकि मैंने जो क्रिया की वैसा ही उसकी विशेषता क्या है, जैसा उसने बताया था। और परिभाषा भी यही है कि जो उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की क्रिया की कोई विशेषता बताता हो उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। तो प्रधान वाक्य मैंने वैसा ही किया की विशेषता यह है कि जैसा तुमने बताया था। कैसा किया तो जैसा तुमने बताया था, जैसा बताया था ये क्रिया विशेषण उपवाक्य हो जाएगा। तुम जितना पढ़ोगे उतना ही लाभ होगा, जितना पढ़ोगे ये विशेषण है, क्रिया विशेषण।
जितना पढ़ोगे पढ़ोगे की क्रिया की विशेषता है, जितना पढ़ोगे उतना ही लाभ होगा, उतना ही लाभ होगा प्रमुख या मुख्य वाक्य हो गया प्रधान वाक्य, और तुम जितना पढ़ोगे यह आश्रित क्रिया विशेषण उपवाक्य। इसमें भी कई भेद होते हैं, जैसे क्रिया विशेषण के जो भेद होते हैं कालवाची। अब इस वाक्य में हम देख रहे हैं कि समय से इसका तात्पर्य है, वो तब घर के भीतर था जब पानी बरस रहा था, मतलब काल से संबंधित है, उसी समय पे वो भीतर था जिस समय पे बारिश हो रही थी। दूसरा स्थानवाची है, मैं वहीं पढ़ता था जहाँ तुम पढ़ते थे। मैं वहीं पढ़ता था जहाँ तुम पढ़ते थे, तो मैं वहीं पढ़ता था क्रिया का विशेष की विशेषता है कि जहाँ तुम पढ़ते थे, यानी कि ये हो गया क्रिया विशेषण उपवाक्य, लेकिन यह स्थान से संबंधित है, जिस स्थान पे तुम पढ़ते थे उसी स्थान पे मैं भी। अब रीतिवाचक मतलब जो चला आ रहा है, मैंने वैसा ही किया जैसा बताया था, मतलब जो चीज़ तय थी उसे रीति बोलते हैं हम। और उसी तरह परिमाणवाची, जिसको जिसकी जिस परिमाणवाची जिसमें आप परिमाण का आकलन करते हैं, जितना पढ़ोगे उतना ही लाभ होगा, मतलब कि एक पैमाना है नापने का, कोई भी कार्य जितना करोगे उतना ही लाभ होगा, तो वो परिमाणवाची के अंतर्गत जाएगा। ये सब क्रिया विशेषण के उपभेद हैं, कालवाची, स्थानवाची, रीतिवाची, परिमाणवाची। उम्मीद है आप लोगों को पाठ समझ में आया होगा। अगले वीडियो के माध्यम से हम लोग आगे इस पाठ की और भी जानकारियाँ प्राप्त करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।